बार दोस्तो हवे आपने पाटनू श्रवन करिये। जग मुहंदास इटला श्रिमंध हता कि एमना वर्तुड मा ते राजा नाम थीच संबोधाता। लक्ष्मी देविये बे हाथे तेमनी आर्ती उतारी हशे। साठ लाक रूपियाने खर्चे दर्या किनारे बंधावेलो तेमनो आस्मानी आनंद महेल रात्रे दीवाना जड़ हडाड थी अलकापुरी नी याद आपी जतो। तेमने घेर छो मोटर गाडियों हती अने नोकर चाकरनो तो पार नहीं। जगमोहन दासना कुटुमना आठ सभ्यों। तेमना पत्नी पार्वती बहें। प्रुद्ध पीता दायाल जीभाई। 26 वर्षनो पुत्र सुमोहन। पुत्र वतु उत्पला। तेमना बे बाड़को मिलन तथा मुरुनाल। 16 वर्षनी पुत्री पुत्री पृती अने जगमोहन दास पोते। आटला बधा वैभवी स्थान मा ज्या दरेक जण पोतानी इच्छा प्रमाणे करी शक्तु होई। त्या कुटुमना घर्षन नो के एवो प्रसंग शैनो उभो थाई। बधाज लोको खुब सुखी हता। जिन्दगी सामे फर्याद करवालून एमनी पासे कोई कारण न होतु। पण विधाताना खेल माए अजब वडांको रहया होई छे। जगमोहन दास 60 नो वैपार करता हता। वैपार माद एमने एक भयंकर फटको पड़ियो। अने विपत्ती जारे आवे छे त्यारे एकली नथी आवती। साथे एना लाव लशकरने पन लावे छे। एक एहवत अनुसार एक फटकानी पाचड एक पची एक आघातो पराजयो नुकसानी नी परंपरा चाली आवी। थोडा वर्षो मा जगमोहन दास बदूज खोई बेठा। ए नमानी शकाई एवी वात हती। नाख उगाडता ना उगाडतामा वही गय। नुकसान एवडू मोटू हतु के शेटने पोतानो बंगलो सुद्धा वेची नाखवो पड़ियो। मोटर गाडी ने घरनी बीजी कीमती वस्तु ओ तो ए पहला ज वेची नाखेली। अतिश योक्ति वगर। खरेखर सोनाना जिमना बाड़को जूल्या हता ए जग मोहंदास पच्चास रूपया भाडू आपी एक नानकडा मकानमा रहवा चाल्या गया। श्रीमनताई मानसना स्वभावने एक प्रकरनी अकडताती सजावी राखे छे। वैभवनू उँचु आसन एना स्वभावने अमीरी पाई नो अंचडों पहरावे छे। पन मानसनी सामे जयरे आफ़त ववी पड़े छे। पाई पाई ना हिसाब उपर एने दिवसों खेंचवाना होई छे। त्यारे एना सोभाव मां सम्तुलाने अउदार्य किटला रहे छे। ए एक निरिक्षण करवा जेवी वस्तु छे जग मोहंदास शेठ नाना बनी गया पची घर माथी बधा नोकरोंने रजा आपवामा आवी हती। केवड एक घाटी घर नू काम करतो। रसोईनू काम स्त्री वर्गे उपाडिली दु हतु। चड़कती नवी मोटरों मा खरता शेठियाओने बदले हवे एमने घेर नाना सामान्य मानसोनी अवर जवर वधी हती। जग मोहंदास नी पुत्री पृती मारी मित्र हती। हुँ ए लोकोने घणा समय थी ओड़कती। पण मारू एमने त्या जवा आववानू ओचु रहतु। पण एमनी बदलायली स्तिती पची हुँ एमने त्या अवर नवार अने पृती अने एनी बाने काममा मदद करती। एलोको एकदी काम नहतु कर्यू। एटले अगवडतो पारा वार उभी थती। पण तेवो एने निभावी लेता। एक दिवस बपोरे हुँ एमने त्या गई। त्यारे बहार ना वरंडामा दायार जी भई बैठा बैठा चस्मा चड़ावीने छापू आशता हता। पासे जैने मैं कहिँ। नमस्कर दादा। केम छो। तब यत्तो सारी छेने। छापू खसेडी चस्मा ठीक करी मारी सामे जोई दादा मिठू हस्या। घणा दिवसे आवी बेटा। प्रिती कहती हती। तु बाहार गाम गई छो तब यतो सारी छेने। उन्तो दादा वड़ी कहे दिवसे मजा मनती होती। पन तमे कैम छो ए तो कहो। दादा ए एक हडवो निश्वास मुकी ने कहिँ। मारे शो दूग छे दिकरी। त्यारे बेठो बेठो खातो हतो आजे बेठो बेठो रोटलो खाऊं छु। मने कशी वातनी तकलिफ नथी। हजू आजे पन सवारे हूं पथारी माथी उठू कि मसालो नाखेली गरम चानों सरस्कप आजर थाई जाई छे। वहू मने पूछी ने रसोई बनावे छे। ने मारी तब्यात माटे जुदूर पन प्रांधे छे। बपोरे छापावांचू छू ने साजे फरवा जाऊंचू। मोटर नथी एटले हवे चालवानी कसरत मड़े छे। ते उल्टू सारू रहे छे। तो दादा तमे नीश्वास के मुक्यो। एम छे दिकरी। जहां सुधी साहे भी हती। त्यहां सुधी बैठो बैठो खातो हतो। ते कशु खराब नोतू लागतू। पन आजे जिने कदी कशु काम नोतू कर्यू। एवा आ पार्वती, प्रीती, उत्पला, जोश भेर काम करवा लागी गया छे। त्यारे हूं बुढ़ो कशु कर्या वगर खाउंचू। ते मने खुचे छे। पन हूं हवे शूं करी शकू। मारी जुवानी मा तो मैं पन घणू काम कर्यू छे। पन अत्यारे आवस्था है मने कौन काम आपे। बस आज वातनू दुख रया करे छे। दादा फरी एमनू मीठू पन विलायलू हस्य हस्या। काई नही दादा तमारी अवस्था पन क्या छे काम करवा जीवी। मैं आश्वसन आपनो प् हाँ जरा बहार गाम गई हती। केम छे कामकाज। नवी नौकरी मा आनंद छे ने। आनंद तो छे दर्षना बिन। छेक अमेरिका जैने भणी आवेओ इनकामू तो नवच जाईने। पन एक वात छे। इना मौपर विशादनी रेखाओ दो रई। एक वातनू मने घूब दुख थाई छे। आ प्रिती उपर मारी बहुज आशा हती। एने डौक्टर बनावी अमेरिका भणवा मुखलवी हती। तम्मे तो जानों छो ए भणवा मा किटली होश्यार छे। मारा करता क्या आए वधारे। मने एम हतु के मारी नानकडी वाली बेन्ने हुँ उच्च आमा उँची शक्य हशे ते केडवनी आपिश। पण हवे ए स्थिती रही नथी। मने थाई छे। मुँ एना थी मोटो एटले मने ए सगवल मली गई। हवे स्थिती बदलाई। एमा सहन तो एनेच करवालूने। सहन तो सामान्यरी ते मोटा करे। ए मारा थी नानी तो एना रिदैमा रहेली आ प्रेम सभर्वानी जोईने मारा दिलमा पण करुणा उभ्रयावी। हुँ बोली काई नई सुमोहन भाई। संयोगो थी पराजित न थाई। अने मुश्केलियो सामे जुकी जवाने बदले लड़त आपे एनू नाम जीवन। तमे आवा शार्थी छो पची प्रीती ने शानी जिनता। रसुडामा भाभी चोखा विणता हता। मैं कहिँ। साचु के जो भाभी सुखी छो के कशुक दुख थाई छे। तपस्वीनी उमाना जेवू सुभग स्मीत करी उत्पला भाभी बोल्या। अरे बेन। तमे पन शुँ एम आवे अमे जमी लेए पची राते बे घडी वातो करता जे शीडो आनद मडे छे। ए पेला पार्टी ने क्लब ने मिजल सोमा क्यारे न मडतो। पण एक रंज तो मनमा रहे छे। आज सुधी घरकाम कर्यू नथी। एटले बरो बर फावट आवी नथी। काम करता पुषक मनमा थाया करे छे। पण मने लागे छे कि थोड़ा समय मा मने आ कामनी फावट आवी जशे। पछी हूं कोई शाड़ा मा कि एम काम करवा जई शकिश। एटली एकली पड़ी गई छूं, प्रीती कॉलेज मा जाया एने उत्पलातो घरकाम मा मने अडवा सुध्धा देती नथी। मिलन मुरुणालने तैयार करू, तो पण कहे ना बा, अमे बदू करी शूं, तमे रेवा दो, पची आखो दिवस करू शूं। ए हसी केवा दार सासू छो तमे, आवी वो, काई सहलाई थी नथी मढती। एमारी नजीक आवी धिमेस्वरे बोल्या, तेतु शूं माने छे, के एमारू नसीब छे, एतो छे दादाजीना पुन्यनु बढ, मने खबर छेने, दादाजीना दिलमा भगवान बैठा छे, जिन्दकी आखी मां कदी खोटू काम एमने कर्यू नथी, खोटू वच्चन बोल्या नथी, कोईनो तिरस्कार कर्यो नथी, भगवाने संपती लई-लईने, तो उल्टानी वदू मोटी आशिश आपी छे, पन शोक एटलो थाए छे, के बधाये आ मुश्केली निवार्वा, कैंक ने कैंक का काम उपाडी लिधू, ने हुँ एकली रही गई, मने थायू, कपडा सिवता शिखूं, तो संचो घेर वसावी शकाई, पन डोक्तरे कहियू हतू, आखे जाखप आवे छे, एटले आखनू कोई काम हमना कर्जो मा, दवात थाई जाय, पची चश्मा लेवा पडशे, खरे टाकने विग्न उभू थायूने, बस आटलू ना होत, तो कशिये खोट नोती, बहार जै, प्रिती नो हाथ पकड़ी हूं बोली, प्रिती, तुतो खुब भाग्यवान छे, जे घर ना लोकोमा आटली कर्तव्य भावना, पोताने घसी नाखवानी आटली जंकना होय, एमना प्रेमनी सुवास तो साचे ज तने इर्षा करवा जिवी भाग्यशाडी बनावी देछे, मारी सामे आनन्थी जोई प्रिती बोली, कर्तव्य भावना, मूतो एने श्रिमन्ताई कउँचू, पेली श्रिमन्ताई तो वस्तुनो आडंबर हतो, बहार नी चीज हती, साची श् दुना दिलमा वसी छे, संसकार नी श्रिमन्ताई, एम नो होत, तो आर्थिक द्रस्टी ए आटला मोटा पतन पच्छी, अमे शीरीते अमारा घर नी एज समवादीता, एज आनन्द, एज अखंडेतता जालवी शक्या होत, कहतो, हर्ष्थी मैं प्रितीनो हाथ दबाव्यो, घणा मोटा धन्नी स्वामीनी बनी चो प्रिती, द्वार अने दिवाल मा थी, पाठ सत्तर, संसकार नी श्रिमन्ताई, बाढ़ दोस्तो, हवे आपने लेखिकाना जीवन विशे, परीचै मेडविये, संसकार नी श्रिमन्ताई, ए पाठ, मानव जीवननी घटमाळ पर आधा कुट्टुम कथा छे, तेना लेखिका छे, श्री कुंदनी का कापडिया, तेमनो जन्म इस्वीशन 1927 मा लीमडी गामे थयो हतो, लेखिका श्री कुंदनी का कापडिया, बारताकार, तेमाज, नवल कथाकार तरीके जानीता छे, प्रेमना आसू, कागडनी होडी, वगेरे तेमना जानीता वारता संग्रह हो छे, साद पगला आकाश्मा, तेमनी बहु चर्चायली नवल कथा छे, परम समीपे विशिष्टरीते तैयार करेलो, एक प्रार्थना संग्रह छे, इमने साहीत्यानी साथे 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 समाज सिवानो पण अंगी कार कर्यो छे, हाल, तेव वलसाड नजीक आवेला नंदी ग्राम मा स्थाई थाया छे, अने साहीत्य सरजन करी रहा छे, बाड़ दोस्तो, संसकार नी श्रीमंताई, ए पाट, लेखी का श्रीना निबंध संग्रह द्वार, अने दिवाल मा थी लेवामा आव्यो छे, जेमा तेमने, खुद्रतना क्रय मनुसार, आवता सुख, दुखना, के चड़ती पड़तीना समय जरापण विचली थाया वगर, स्वस्थ मन्ती, परिस्थितीनो खराद देल थी, स्विकार करवो, ए बाबत रजु करी छे. 12 दोस्तो, हवे आपणे पाठने समझिये. जग मुहंदास इटला श्रीमंध हता, के इमना वर्तुड मा ते राजा नाम थीच संबोधाता. लक्ष्मी देविये, बे हाथे तेमनी आर्ती उतारी हशे. 60 लाक रूपियाने खर्चे, दरिया किनारे बंधावेलो तेमनो आस्मानी, आनंद महेल, रात्रे दीवाना जड़ हडाड थी, अलकापुरीनी याद आपी जतो. तेमने घेर छो मोटर गाडियो हती, अने नोकर चाकरनो तो पार नहीं. जगमोहन दासना कुटुम्बना आठ सभ्यो. तेमना पत्नी पार्वती बहें, प्रुद्ध पिता दायार जी भाई, 26 वर्ष्नो पुत्र सुमोहन, पुत्र वतु उत्पला, तेमना बे बाड़को, म पिलन तथा मुरुनाल, 16 वर्ष्नी पुत्री, पुत्री अने जगमोहन दास पोते. आठला बधा वैभवी स्थान मा ज्या दरेक जण पोतानी इच्छा प्रमाने करी शक्तु होई. त्या, उटुम्ब मा घर्शन नो के एवो प्रसंग शानो उभो थाए. बधाज लोको ख खुप सुखी हता. जिन्दगी सामे फरियाद करवानू, इमनी पासे कोई कारण नहतू. पण, विधाताना खेल माए अजब वडांको रहया होई छे. जगमोहन दास सट्टानो वैपार करता हता. वैपार मा तेमने एक भयंकर फटको पड़ियो, अने विपत्ती जहरे आव साथे एना लाव लशकरने पन लावे छे. एक एहवत अनुसार एक फटकानी पाचड एक पची एक आघातो, पराजयो, नुकसानी नी परंपरा चाली आवी. थोडा वर्षो मा जगमोहन दास बदूज खोई बेठा. ए नमानी शकाई एवी बात हती. अटली बदी संपती, अटलो वैभव, अमान, स्थान, बधूज पाणी ना रिलानी माफक, आख उगाडता ना उगाडतामा वही गयू. नुकसान एवडू मोटू हतू के शेटने पोतानो बंगलो सुद्धा वेची नाखवो पड़ियो. मोटर गाडी, ने, घर नी बीजी कीमती वस्तुओ तो ए पहलाज वेची ना खेली. अती शयोकती वगर, खरेखर सोनाना पार्णामा जिमना बाड़कू जूल्या हता, ए जग मोहंदा स्पच्चास रूपया भाडू आपी एक नानकडा मकानमा रहवा चाल्या गया. श्रीमनताई मानसना स्वभावने एक प्रकरनी अक्कडताती सजावी राखे छे. वईभवनू उचु आसन एना स्वभावने अमीरी बेपरवाईनो अंचडो पहरावे छे. पन मानसनी सामे जयरे आफ़त वावी पड़े छे, पाई-पाईना हिसाब उपर एने दिवसो खेंचवाना होई छे. त्यारे एना स्वभाव मां सम्तुलाने आउदार्य किटला रहे छे, ए एक निरिक्षन करवा जेवी वस्तु छे. जग मुहन दास शेट, नाना बनी गया, पची घर माथी बधा नोकरोंने रज्या आपवामा आवी हती. केवड एक घाटी घर नू काम करतो, रसोईनू काम स्त्री वर्गे उपाडिली दु हतु. चड़कती नवी मोटरों मा खरता शेठियाओने बदले, हवे एमने घेर नाना सामान्य मानसोनी अवर जवर वदी हती. जग मुहन दास नी पुत्री, प्रीती मारी मित्र हती. हुँ ए लोकोंने घणा समय थी ओड़कती, पण मारू एमने त्या जवा आववानू ओचु र जटी, अने प्रीती अने एनी बाने काम मा मदद करती. एलोकों एकदी काम नहतु करियू, एटले अगवडतों पारा वार उभी थती, पण तेवों एने निभावी लेता. एक दिवस बपोरे हुँ एमने त्या गई, त्यारे बहारना वरंडामा दायाड जी भई बेठा ब गणा दिवसे आवी बेटा, प्रिती कहती हती, तु बाहर गाम गई छो, सब यत्तों सारी छेने. उने तो दादा वड़ी कए दिवसे मजा मनती होती, पण तमे कैम छो, एक अहो. मारे शू दुख छे दिकरी, क्यारे बेठो बेठो खातो हतो, आजे बेठो बेठो रोटलो खाऊचू, मने कशी वातनी तकलिफ नथी, हजू आजे पन सवारे हूँ पथारी माथी उटू, के मसालो नाकेली गरम चानो सरसकप हाजर थाई चाय छे, वहू मने पूची ने र ने सांजे फरवा जाऊँ छू, मौटर नथी एकले हवे चालवानी कसरत मड़े चे, ते उल्टू सारू रहे चे तो दादा, तमे नीश्वास के मुख्यों? हेम चे दिकरी, ज्यां सुधी साहे भी हती, त्यां सुधी बैठो बैठो खातो हतो, ते कशू खराब नहतू लागतू, पड़ आजे, छेणे कदी कशू काम नहतू कर्यू, एवा आ पार्वती, प्रिती, उत्पला, जोश भेर काम करवा लागी गया छे, त्यारे हुँ बुड़ो कशू कर्या वगर खाव छू, ते मने खूचे छे, पड़ हुँ हवे शू करी शकू, मारी जुवानी मा तो मैं पड़ गणू खाम कर्यू छे, पड़ अत्यारे आ अवस्ताये मने कौन काम आपे, बस आज वातनू दुख रहया करे छे, काई नई दादा, तमारी अवस्ता पण क्या छे, काम करवा जेवी, मैं आश्वासन आपणो प्रयास कर्यो, ने अंदर गई, त्या सुमोहन बहार जतो, वच्चेज मड़ी गईू ओहो, दर्शना भेन, घण द्यूसे काई? हाँ, जरा बहार गम गई हती, केम छे कामकाज, नवी नोकरी मा आनंद छेने? आनं तो छे, दर्शना भेहन, छेक अमेरिका जेने भणी आवयो, ए नकामू तो नज जाएने, पन एक वाद छे, एक वाद तुमने खूब दूख थाए छे, आ प्रिती उपर मारी बहु जाशा हती, एने डॉक्टर बनावी अमेरिका भणवा मूकलवी हती, तमे तो जानो छो, ए भणवा मा केटली होंशियार छे, मारा करता एव धारे, मने एम हतू के मारी नानकडी वाली बहनने, हूँ उचा मा उची, शक्य हर्षे ते किलवनी आपेश, पन हवे ए स्तिती रही नथी, मने थाई छे, हूँ एना थी मोटो, एटले मने ए सगवड मली गई, हवे स स्तिती बदलाई, एमा सहन्तो एनेच करवानूने, सहन्तो सामाने रिते मोटा करे, ए मारा थी नानी तौपन, काई नई सुमोहन भई, संयोगो थी पराजित न थाई, अने मुश्केलियों सामे जुकी जवाने बदले, लड़त आपे एनू नामज जीवन, तमे आवा पुर पुरुशार्थी छो, पची प्रीती ने शानी चिनता, रसोडामा भाभी चोखा विणता हता, मैं कहिँ, साचु के जो भाभी, सुखी छो के कशुक दुख थाई छे, अरे बहन, तमे पण शुँ एम मानो छो, कि बंगलो ने मोटर गाडी ज, मानस ने सुख आपे छे, अर ये शीडो आनंद मढे छे, ए पेला पाटी ने कलब ने मिजलसों मा क्यारे न मढतो, पण एक रंज तो मनमा रहे छे, आज सुधी घरकाम कर्यू नथी, इटले बरोबर फावत आवी नथी, काम करता पुष्टकण वार लागे छे, थाई छे, पहले थी थोडू कर्यू होत तो आजे आटलो वखत एनी पाचण न जात, अने आजे मने वखत मढत, तो हूँ पर थोडू गणू कमाई, एमना बोज ने हलको करी शकत ने, बस आटलो शोक मनमा थया करे छे, पड़ मने लागे छे, कि थोड़ा समय मा मने आ काम नी फावत आवी जशे, पची हूँ कोई शाड़ा मा के एम काम करवा जई शकीश, पार्वती बेन माला फेर्वी ने हमना जुबा थया हता, आव दर्शना, तुँ आवे छे तो मने गमे छे, हूँ तो हवे एकली एकली पड़ी गई छूँ, प्रिती कॉलेज मा जाए, ने उत्पला तो घर काम मा मने अड़वा सु करवू शुँ, केवा नसीबदार सासु छो तमे, आवी वोव कही सैलाई थी नथी मरती, ते तुशु माने छे, के ए मारू नसीब छे, ए तो छे दादा जीना पुणियनु बढ, मने खबर छेने, दादा जीना दिलमा भगवान बेठा छे, जिन्दकी आखी मा कदी कोई नो तिरसकार करेव रथी, भगवाने संपती लई-लईने तो उल्टानी वधू मोटी आशिश आपी छे, पर शोग एटलो थाई छे, के बधाये आप मुश्केली निवारवा, काईक ने काईक काम उपाड़ी लिधू, नेहूं एकली रही गई, मने थाईूं, कपडा स सीवता शीखूं, तो संचो घेर वसावी शकाई, पन डॉक्टरे कहूं हतूं, आखे जाखप आवे छे, इटले आखनो कोई काम हमला करजो मा, दवा थाई जाए, पची चश्मा लेवा पडशे, खरे टाकडे विग्न उबु थाईूंने, बस आटलू ना होत, तो कशिये प्रिती, तुतो खूब भाग्यवान छे, जे घर ना लोकोमा आटली कर्तव्य भावना, पोताने घसी नाखवानी आटली जंकना होई, एमना प्रेमनी सुवास्तो, साचे ज, तने इर्षा करवा जेवी भाग्यशाडी बनावी दे छे कर्तव्य भावना, हूँ तो एने श्रीमन्ताई कहूँछू, पेली श्रीमन्ताई तो वस्तुनो आडंबर हतो, बाहारनी चीज हती, साची श्रीमन्ताई तो एस सहुना दिलमा वसी छे, संसकारनी श्रीमन्ताई, एम न होत, तो आर्थिक द्रश्टी ये आटला मोटा पतन पच्छी, अमें शीरीते अमारा घरनी एज समवादिता, एज आनन, एज अखंडिकता, जाडवी शक्या होत, कहे तो, घणा मोटा धन्नी स्वामीनी बनी चो प्रिती, बार दोस्तो, हवे अपने पाठनू वाचन करिये, झाल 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 झाल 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 भाशा सज्जता बार दोस्तों आगाव तमें गुजराती शब्द कोशना एक पाना मां थी गुजराती मां जवपराता संस्कृत, हिंदी, अंग्रेजी, फार्सी के अर्बी शब्दोंनू लेखन करियो छे आवार्ता मां गुजराती भाशा उपरांत बीजी भाशाओना शब्दोंनू उप्योग थे हो छे ते तमारा दिहान मां आव्यो हशे दाखला तरीके, डॉक्टर, पार्टी, क्लब वगेरे शब्दों अंग्रेजी भाशाना छे मिजलस, नसीब, नसीबदार वगेरे शब्दों अर्वी भाशाना छे जरे जिन्दगी, चश्मा, चीज, वगेरे शब्दों फार्सी भाशाना छे आपणी गुजराती भाशा मां पन संस्कृत अने अन्य भारतीय भाशाना अनेक शब्दों वपराई छे बाल दोस्तो, तत्सम अने तदभव, शब्द परिचय मिलविये अन्य भाषाना एटले के अंग्रेजी, हिंदी, फार्सी, अर्बी अने संस्क्रुत भाषाना शब्दो गुजराती भाषामा बैरिते आवे छे एक मूल रूपे, जैने तत्सम कहवाई छे अने बै, परिवर्थन पामिने, जैने तत्भव कहवाई छे संस्क्रुत भाषाना असंख्य शब्दो, गुजराती भाषामा मूल स्वरूप मा पन वपराय छे तैमज, तैमना परिवर्थन पामेला रूपो पन वपराय छे अहीं केटलाक संस्क्रुत शब्दो ना उदाहरण आपेला छे जै तत्सम अने तत्भव बन्ने रिते वपराय छे तत्सम शब्दो छे धर्म, सूर्य, हस्त, कर्म, वर्ष तत्भव शब्दो छे धर्म, सूरज, हात, कर्म, वरस भाषा सज्जिता, बाढ़ दोस्तो, हवे आपने विचार विस्तार विशे जाणिये चिंतनात्मक पंतियों मा रजु थैला विचार ने के बोध भावने पकड़ी एने विस्तार पुर्वक वरणव्वा मा आवे तैने विचार विस्तार नी प्रवृत्ती कहवाई बाढ़ दोस्तो, विचार विस्तार करती वक्ते किटलिक बाबतो द्यानमा राखवानी होई छे आ बाबतो आपने उदाहरण साथे समझिये विचार विस्तार मा द्यानमा राखवानी बाबतो एक, वाचवू अने विचार वो ए विचार विस्तार करवानी पायानी बाबच्छे सवप्रतम आपेली पंक्तियों ने ध्यान पुर्वक वाँचो एमा क्याए विराम चिन हो होई तो ए प्रमाने त्या अटकीने वाँचो जैम के मित्रो एवो शोधवो जे ढाल सरीखो होई सुखमा पाचल पड़ी रहे दुखमा आगल होई बै शब्दोना अर्थ समझवानों प्रयत्न करता जै पंक्ति पंक्तियों ना मुख्य विचार ने तारववो ए पन विचार विस्तार करवानी खास अगत्यनी बाबच्छे अहीं जुओ मित्र दोस्त शोध्वानों छे ढाल तलवार सामे रक्षण मिलववानू काचबा के मगरनी चामडी माथी बनेलू हतियार सरीखो, सर्खो, समान अहीं पंक्तिनों सादो अर्थ ए छे के मित्र एवो शोध्वो जोईए के जे ढाल जेवो होई सुखमा भले पाचल रहे, पण दुखमा हम्मेशा आगल रहतो होवो जोईए त्रोण पंक्ति के पंक्तियों माथी सादो अर्थ समझाए पची एमाथी प्रगटता अन्य अर्थो सूचितार्थो के गुढ़ार्थोने समझवानों प्रयत्न करी अने एमाथी शोबोध मले छे ते तारवो अहीं जुओ अहीं पंक्ति माँ ढालनू उदाहरण आपवामा आवेलू छे जैरे युद्ध के लडाई थता ना होई त्यारे ढाल सैनिकनी पीट पाचल भरायली रहे छे परन्तु सामे जैरे तलवार नो घा पड़वानों होई त्यारे ढाल सैनिकनी आगळ आवी तलवार ना घाने पोताना पर जिली लाए छे मित्रोपन आवाज होवा जोईए आपणा जीवन माँ जैरे दुखनों के मुश्केलीनों समय होई त्यारे आगळ आवी साथे रहीने मदद करता होवा जोईए पची भले आपने सुखी होईए त्यारे ते पाचल रहता होई चार पंक्तीना मुख्य विचार ने समझावार माटे आने अनुरूप अन्य एवी पंक्तियों, द्रस्टान्तों, रूढी प्रयोगों के कहवतों वगेरे लख्वी अहीं आविचार विस्तार माँ तमे कृष्ण सुदा माँ अने राम हनुमान जीनी मित्रता ना उदाहरण मुखी शको श्री राम अने हनुमान जीनी मित्रता जोईये, तो राम ना सीता जीनी शोधना अत्यंत विकट कार्य माँ हनुमान जी आगल रहया अने पची जारे राम गादी पर बैठा, त्यारे तेओ ढालनी जैम पाच़र पन रहया हता पांच, पंक्तीना मुख्य विचार ने उदाहरण द्वाना समझावया पची अन्ते विचार विस्तार ना सारांश रूपे पोतानों मन्तव्य रजु कर्भू जोईये जैम के आम आपने मित्र पसंदगी मां खुबज ध्यान राक्वो जोईये साचा मित्रो ढाल जेवा होई छे आपना दुख मां हम्मेशा साथापता होई छे अने सुख मां कोई अपेक्षा राक्ता न थी आवा साचा मित्रोज आपने पसंद करवा जोईये 6. सामान्य रिते विचार विस्तार के अर्थ विस्तार ना लेखन ने आपने त्रोण फक्रामा करवो जोईए प्रथम फक्रामा एमा रहे लोग मुख्य विचार लखवो अहीं पंक्तीनों सादो अर्थ ए छे के मित्र एवो शोधुवो जोईए के जे ढाल जेवो होई सुखमा भले पाचल रहे पन दुखमा हम्मेशा आगल रहतो होवो जोईए अहीं पंक्तीमा ढालनों उदाहरण आपवामा आवेलू छे ज्यारे युद्ध के लड़ाय थता ना होई त्यारे ढाल सैनिकनी पीठ पाचल भरायली रहे छे परंतु सामे ज्यारे तलवारनों घा पड़वानों होई त्यारे ढाल सैनिकनी आगल आवी तलवारना घाने होताना पर जीली ले छे मित्रो पन आवाज होवा जोईए आपना जीवन मां ज्यारे दुखनों के मुश्केलीनों समय होई त्यारे आगलावी साथे रहीने मदद करता होवा जोईए पची भले आपने सुखी होईए त्यारे ते पाचल रहता होई बीजा फक्रामा ए पंक्तियों नी विगतों द्रश्टान्तों साथे वरणवी श्री राम अने हनुमान जीनी मित्रता जोईए तो रामना सीता जीनी शोधना अत्यंत विकटकार्यमा हनुमान जी आगल रहा अने पची ज्यारे राम गादी पर बैठा त्यारे ते ओ ढालनी जैम पाचल पन रहा हता छिल्ला अने त्रीजा फक्रामा फरिथी सार रूप विगतों साथे पोतानों मंतव्य रजू करवू जोईए जैम के आम आपने मित्र पसंद गीमा खुबज द्यान राक वो जोईए साचा मित्रो ढाल जेवा होय छे आपना दुखमा हम्मेशा साथ आपता होय छे अने सुखमा कोई अपेक्षा राकता न थी आवा साचा मित्रोज आपने पसंद करवा जोईए छिल्ले तैयार करेला लेखन ने एक वार बराबर ध्यान पुर्वक फरिती वांची लेवू ने एमा खास जोई लेवू के काई भाशा किया भूलो रही तो न थी गईने जो रही गई होय तो ते तरतत सुधारी लेवी जोईए बाल दोस्तों अहीं दर्शाविली विगतों ने एक साथे फकराबंद लगता तमने विचार विस्तार बनशे जैने हवे तमारी वर्कशिट मा लखो